हेलो ऑल आज हमारे पास एक प्रोजेक्ट है GSM based transformer fault detection जिसमें आपका ट्रांसफार्मर का फॉल्ट बताएगा। ट्रांसफार्मर के फॉल्ट में हमारे पास चार चीज़ें डिटेक्ट करेंगे इसमें। एक तो हमारा Voltage है, ये आप एलसीडी पे देख सकते हैं वैल्यूज दिखा रहा है। अगर शो हो जाए तो। Voltage है Current है टेम्परेचर है, और ट्रांसफार्मर का जो ऑयल होता है, उसका है कि ऑयल फिल है कि नहीं है। तो टेम्परेचर अभी इसमें है क्या? ये आपके नॉब्स हैं जिससे आप अपना Current और Voltage कंट्रोल कर सकते हैं। डेमोन्स्ट्रेशन के लिए ये यूज़ किया हुआ है। अगर Voltage 250 वोल्ट से ऊपर जाएगा तो ये हमारा एक डिफाइन नंबर में मैसेज चला जाएगा कि Voltage ज़्यादा है। Current ज़्यादा होगा तो Current का मैसेज चला जाएगा कि ओवर Current हो रहा है। इसी से हम Current और Voltage सेट कर सकते हैं दो नॉब है हमारे पास। और एक टेम्परेचर है, temperature sensor, जो टेम्परेचर ज़्यादा होने पे मैसेज सेंड कर देगा मोबाइल नंबर पे जो भी आपने दे रखा होगा, फीड होगा इसके अंदर। तो ये वर्किंग है। और एक ऑयल sensor है इसमें, जो कि बताएगा कि ऑयल कम है कि ज़्यादा है। कम होने पे लो का मैसेज आ जाएगा डिस्प्ले के ऊपर एलसीडी पे, और फुल है तो फिर फुल शो हो रहा है उसके ऊपर अभी। तो वर्किंग मैंने आपको बता दिया क्या है। और कंपोनेंट देख लेते हैं क्या क्या है इसके अंदर। एक ही आपको GSM module दिख रहा होगा, सेम नाइन हंड्रेड मॉड्यूल लगा हुआ है इसके अंदर। और एक ये ट्रांसफार्मर है, two twenty volt AC transformer है ये, स्टेप डाउन। और ये हमारा Power Supply सेक्शन है, ये एलसीडी है, सिक्सटीन क्रॉस टू एलसीडी। ये हमारा नॉब्स हैं जिससे हम Voltage और Current कंट्रोल करते हैं। ये microcontroller और ये sensor लगा हुआ है, L M thirty five sensor का नंबर है। अब मैं आपको बता दूं कैसे क्या किसी से काम कर रही है। सप्लाई वाले सेक्शन में हमारा ये ट्रांसफार्मर है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, और दो रेगुलेटर यूज़ की हुई हैं। ट्रांसफार्मर के सबसे ट्रांसफार्मर की Voltage आई हुई है इसमें, ये हमने डायोड लगा के रेक्टिफायर बना रखा है और एक कैपेसिटर है, और दो हमारे इसके बाद Voltage गया है इसमें अंदर रेगुलेटर में। एक रेगुलेटर है सेवन एट ज़ीरो फाइव जो कि फाइव वोल्ट जनरेट करता है कंट्रोलर और एलसीडी इन सबको चलाने के लिए, और एक है सेवन एट वन टू अठहत्तर बारह ट्वेल्व वोल्ट जनरेट करने के लिए, जो कि जिससे हमने इसको चलाया है, GSM module को चलाया हुआ है, इसे सप्लाई दी है। और इसमें हमारा ये पोटेंशियल मीटर लगा हुआ है, नॉब जो है हमारे पास, और कंट्रोलर इसका डेटा चेक कर रहा है कि नॉब का क्या वैल्यूज़ है जो भी है, और उसको इसके ऊपर शो कर रहा है एलसीडी के ऊपर, सिक्सटीन क्रॉस टू का जो एलसीडी लगा हुआ है। ये टी से टेम्परेचर है, वी Voltage, आई Current और ऑयल हमारा है। और एक ये L M thirty five temperature sensor है जो कि हमारा कंट्रोलर से कनेक्ट है और टेम्परेचर लेके बता रहा है, अभी रूम टेम्परेचर बता रहा है ये। Twenty five point seven five degree Celsius है। और ये GSM module अभी सिम नहीं लगा इसके अंदर। जब सिम इसमें लग जाता है और सिग्नल आ जाता है तो ये जो ग्रीन लाइट अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये जो ब्लिंक कर रहा है, ये धीरे धीरे ब्लिंक करेगा। अभी जल्दी जल्दी ब्लिंक कर रहा है तो इसका डिले पड़ जाएगा जब नेटवर्क आ जाता है। ये एंटीना है इसका, इसको हमने कनेक्ट कर रखा है आईसी से। अब मैं आपको इसको बढ़ा के दिखाता हूँ। अभी देखिए, Current बढ़ा रहे हैं। अभी Current है 173 एम्पियर। Current एम्पियर में होता है, बता दूँ। 194 जब ये 250 एम्पियर के ऊपर जाएगा Current तो हमारा मैसेज चला जाएगा, इसके ऊपर आ जाएगा कि मैसेज एंडिंग। तो ये 206 अब ये देखिए मैंने बढ़ गया तो ये सेंडिंग मैसेज ओवर Current लिख के आ रहा है। और इसको मैं वापस कर देता हूँ। 193 पे आ गया। तो अभी इसमें सिम नहीं लगा हुआ है, बट जब सिम लगा देंगे तो मैसेज चला जाएगा उसके ऊपर। और सेम ऐसा ही Voltage है 146 वोल्ट है। इसको ये वाला नॉब घुमाने पे जब धीरे धीरे इसको इंक्रीज़ करेंगे 215 ये भी सेम 250 के ऊपर जब जाएगा तो मैसेज चला जाएगा। ये देखिए ओवर Voltage का मैसेज आ गया, सेंडिंग मैसेज ओवर Voltage, और वापस से कम कर दिया। तो ये हमारा मैसेज जाता है तो आ जाता है, मैसेज भी चला जाएगा ओवर Voltage, और Current बढ़ेगा तो Current का चला जाएगा ओवर Current. टेम्परेचर जाएगा तो टेम्परेचर अलर्ट का मैसेज आ जाएगा। टेम्परेचर आपको बढ़ा के दिखाते हैं, इसको मैं हाथ से टच करूँगा तो देखिएगा टेम्परेचर थोड़ा थोड़ा इंक्रीज़ करेगा, ज़्यादा तो नहीं कर पाएंगे हाथ से। ट्वेंटी सिक्स है, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट हो गया। बॉडी हीट जो थोड़ा सा जा रहा है उसके अंदर, उसकी वजह से बढ़ रहा है। और देखते हैं थोड़ा और हो जाए, ट्वेंटी नाइन हो गया है, बस इतना ही जाएगा। अब देखिए मैंने छोड़ दिया तो वापस से कम हो रहा है धीरे धीरे। तो ये इसका टेम्परेचर sensor वर्क कर रहा है। और ये कंट्रोलर है, microcontroller, ये क्रिस्टल लगा हुआ है इसमें, और कैपेसिटर इसका सप्लाई सेक्शन बना हुआ है। ये रीसेट स्विचेस है इसको कंट्रोलर रीसेट करने के लिए। और हमारा नॉब्स है, पोटेंशियोमीटर जिसको बोलते हैं, sensor हो गया, और GSM module. बाकी आप देख सकते हैं ये इसका एंटीना है सिग्नल के लिए। इस एंटीना को नहीं लगाएंगे तो सिग्नल इसमें नहीं कैच करता है, सिम जो लगाते हैं, इसलिए एंटीना लगाना ज़रूरी है। That's it, thank you.